नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
भारत ने यमन में बढ़ती युद्ध की स्थितियों पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में चिंता जताई है। भारत ने कहा है कि वर्तमान हालत आतंकी संगठनों की मौजूदगी और सक्रियता को बढ़ावा देंगे। संयुक्त राष्ट्र में भारत के उप स्थायी प्रतिनिधि नागराज नायडू ने कहा कि यमन के कई शहरों में जो हालत है उससे नागरिकों के हताहत होने, विध्वंस और पलायन की स्थिति बन रही है। यमन के कई क्षेत्रों में युद्ध की स्थितियों और बढ़ रही है, विशेष तौर पर मरीज में, जहां आंतरिक रूप से बड़े पैमाने पर पलायन हो रहा है। इन स्थितियों में आतंकी संगठनों के सक्रिय होने की आशंका बढ़ गई है। अलकायदा और इस्लामिक स्टेट ऐसे में अपनी सक्रियता की तेजी से बढ़ सकते हैं, जो चिंताजनक है। भारत ने सऊदी अरब में तेल क्षेत्रों और नागरिकों की रिहाइश में मिसाइल और ड्रोन के हमलों पर भी चिंता जताई है। भारत ने कहा है कि इन स्थितियों में सभी पक्षों को हिंसा कम करने के प्रयास तेज करने होंगे। बता दें कि बीते दिन यमन के हाउती विद्रोहियों ने सऊदी अरब में फिर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया। ईरान समर्थित इस संगठन ने गत सात मार्च को भी ड्रोन और मिसाइल से इस खाड़ी देश के तेल ठिकाने को निशाना बनाया था। तेल कंपनी अरामको के एक रिहायशी परिसर भी हमला किया गया था, जबकि सऊदी ने इस हमले को विफल करने की बात कही थी। Bureau report, I P N.